नमश्कार योर मनी में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ समित और योर मनी जहाँ पर हम बाचीत करते हैं आपके परसल फिनाश जोड़े वे सवालों को लेकर और साथी साथ हम बाचीत करते हैं अलग-अलग टॉपिक्स पर इंटरस्टिंग टॉपिक्स पर जिस पर हमारे जानकार आपको राय देते हैं सलहा देते हैं ताकि आप अपने पोर्टफोलियो को बहतर बना पाएं अपने रिटरन को मैक्सिमाइज कर पाएं और एक लंबी अवदी में जो निर्धारित गोल्स हैं उनको एजिली अचीव कर पाएं अलग-अलग सवालों को हम शामिल करते हैं इस कारक्रम में अलग-अलग माध्यमों के जरीए आप हमाज साथ जुड़ सकते हैं और अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप इन माध्यमों के जरीए हमाज साथ जुड़ सकते हैं AskAvazYourMoney हमारा हैश्टाग है इसके जरीए आप Facebook X यानि की फॉर्मर ट्विटर के जरीए आप सवाल पूछेंगे आप हमें अपना सवाल सीधे सीधे भीच सकते हैं इमेल कर सकते हैं YourMoney at the rate NW18.com पर और उसके अलावा आप WhatsApp भी कर सकते हैं 7045 2200 00 यह हमारा WhatsApp नंबर है जिस पर भी आप अपना सवाल भीच सकते हैं सीधे हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपना portfolio हमारे experts के जरीए आप दिखवा भी सकते हैं बाचीत भी कर सकते हैं आज हमारे साथ Wise Invest के CEO हेमंत रुस्तगी सर मौझूद है जिन से हम बाचीत करेंगे आपके सवालों पर भी और साथी साथ हम बाचीत करेंगे इंटरस्टिंग टॉपिक पर भी एमन सर आम तोर पर हमने सुना है mutual funds सही है लेकिन मेरा वाला सही है कि नहीं है ये सबसे वड़ा सवाल उठता है तो इसकर क्या जवाब है कि जब हम login करते हैं एक नया निवेशक login करता है एक fund selection शुरू करता है तो उसके सामने बहुत सारे option आते हैं growth है, dividend है, balance है, flexi है, multi caps है, sectoral है तो इतने सारों में मेरा चुनाओ कितना सही है ये कैसे तैह होगा जी समिता अपने बहुत सही का mutual fund हमेशा कहते है कि सही option है लेकिन आपके वाला mutual fund सही है कि नी, वो depend करता है आपने इस तरीके से अपने funds को चुना है लेकिए ये तो proven fact है world over, including हमारे देश में कि mutual fund जो है बहुत ही simple, subtle जिसको बहुत है investment option है लेकिन उसका फाइदा उठाने के लिए आपको सही fund की selection करने के जरूद है तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है, उसके कुछ steps है जो आपको हमेशा ध्यान रखने होगे सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि आपकी जरूरत कैसी है मतलब आपके पास समय कितना है, आपकी risk profile कितनी है किस तरह के से आपको return चाहिए, जैसे आपने का आपको dividend चाहिए, growth चाहिए या दोनों चाहिए, तो सबसे पहला step तो है मैं देखूं कि मेरी खुल की requirement क्या है क्योंकि ये कहीं न कहीं मुझे मदद करता है कि मेरे पास कितना समय है, मेरा risk profile कितना है कि मेरी asset allocation जो हम कहते है न हमिशा, कितना पैसा equity में जाए, कितना पैसा dent में जाए, कितना पैसा commodities, जैसे gold silver में जाए, कितना hybrid में जाए पहला कदम तो मेरा कि होना चाहिए कि आप वहां से शुरुआ करो एक बार मैंने डिसाइड कि कितना कितना पैसा different asset classes में जाएगा, फिर दूसरा step होता है कि उसमें से में कौन से fund चुरुआ, कुछ parameters है वहाँ पर, जैसे हम कहते है कि past performance देखनी है, past performance एकलोटा एक factor नहीं हो सकता, तेकिर वह बहुत important भी है, त्यूंकि उसमें भी आपको level of diversification कितना है, right, quality of portfolio कैसा है, उनकी investment philosophy कैसी है, तो ये कुछ factors है देखके फिर आपको fund को चुनना है, जब हम performance की बात करते हैं, तो ऐसा नहीं कि आप गए और table में देखके ज़िए top five fund है उनको ले लिया, आपको consistency देखनी है, right, performance के अदर, तो ये कुछ factors हैं, जो कभी-कभी शायद एक arm negotiation के लिए थोड़े मुश्किल हो सकते हैं, तो अगर ये difficulty लगे, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है कि आप किसी professional distributor या advisor के साथ काम करें, जो at least आपको मदद करेंगे इस process को समझने में और सही fund को चुनने में, तो अब वह कहा कि कुछ साथ पहले सुमेच सेभी में तो उन्हों ने ये थोड़ा असान कर दिया देखने के लिए, कि भई debt funds में क्या categories होंगी, equity में क्या categories होंगी, और hybrid में क्या categories होंगी, तो कहीं ना कहीं है fund selection का जो process से थोड़ा असान हो गया है, बट इस पे काफी ध्यान देने के ज़रूरत है. तो हेमन सर, हर जैसे कहते हैं कि आप जैसे ऐसे age बढ़ती जाती है, वैसे वैसे खाना भी अलग होता जाता है, पहले आपकी age में कुछ आप खा लेते थे, दीरे दीरे आपकी age बढ़ती होता, आपके खाने के तौर तरीके बदलते हैं, lifestyle बदलता है, तो क्या है mutual fund के लिए अपनी केवल है कि जैसे मेरी age बढ़ती जाएगी, यानि investor की age बढ़ती जाएगी, उसकी planning बदल जाएगी, उसका fund selection बदल जाएगा, उसकी सोच बदल जाएगी, ऐसा भी कुछ होगा क्या? या सुरी जाएगी कि बिल्कुल important factor आपने जाएगी, क्या होता है, आप different phases में बजरते हैं, आपके अपने career में, आपने life में, एक phase ऐसा आता है, जब आप पैसे क्यों accumulate करते हैं, आप पैसा जमा करते हैं, ताकि आपके जो long term goals हैं, चाहाएगी retirement हो, बच्चों की education हो, आपक long term भी हो सकती है, वो medium term की 5-7 साल की भी हो सकती है, बहुत short term की हो सकती है, तो जैसे जैसे आपने बिल्कुल कहाँ, वो सही long term के जो goals हैं, वहाँ पे बिल्कुल apply करता है, हमने जो risk profile की बात की, वो risk profile भी आपका समय समय बदलता है, एक ऐसा phase आता है, जब आपको काफी सारी responsibilities लेकिन आपके जो परसनल सिच्वेशन है वो आपको अलाव नहीं करती कि आप बहुत जादा रिस्क ले फिर आप ऐसे स्टेड में पोंचते हैं कि आपकी जो बच्चों के एडिकेशन हो गई आप करियर पॉंट ऑफ यू से आप एकदम अपने पीक पे हैं तो वो जो साल होत हैं वहां पर थोड़ा जादा रिस्क ले सकते हो तो अधिक कहीं न कहीं जैसा मैंने कहा कि आपको अपना रिस्क प्रोफाइल देखना है आपको यह समय देखना है कि कितना है आपके पास और जैसा मैंने कहा कि तीन तरह के ऐसे क्लासिज में आप इवर्स करते हो डेट में क की maturity से math करेंगे जैसे माल लिजिए आपको एक मेने के लिए पैसा पाक करना है तो आप लिक्विट फर्ड में क्यों जाते हैं विए कि जो लिक्विट फर्ड के इंस्ट्रिमेंट से हुझारिटी 91 देज जाती है अगर आपको छे मेने का पैसा पाक करना तो आप लो डुरेश जाती है वहाँ पर आपको पता है आपको लाग प red Biden पैसा लगा रश Krई पर जेवे इसके लिए पर पफॉलियो लेव जैसे बैने का यह सारा डेटा अवेलेबल है आपको, आपको फंट की फैक्शीट में मिलेगा, आपको जैसे बनीकॉंट्रोल.com पर जाएगे, वहां पर मिलेगा, काफी सारी जगहा है जहां पर यह आपको डेटा मिलता है, आपको यह डिसाइड करना है कि आप पर वो शंता ह कि आप खुछ से अरलाइज कर सकते हैं या नहीं, अगर नहीं कर सकते हैं जैसे मैंने पहली दी कहा, किसी प्रोफेशनल की साथ बैठ के काम कीजिए, क्योंकि कहीं न कहीं, आज जो आप डिसीजन ले रहे हैं, आप जो आप कर रहे हैं, उसका आपका जो फैनेंशल फीचर ह हेमन सर, ऐसा भी होता है, बहुत बारी कई सेक्टर को हम भहितर तरीके समझते हैं, मान लीजे, मैं किसी इन्वेस्टर की बात करूँ जो डॉक्टर हैं, वो फार्मा को अच्छे समझेंगे, कोई FMCG में काम करते हैं, तो सेक्टर को अच्छे समझते हैं, इनकी च्वाइसि हर इंडिविज्वल की इंकम सेलेक्शन के हिसाब से, उनकी नॉलिज के हिसाब से अलग-अलग होती है, तो क्या यहां पर भी फंड सेलेक्शन वे अंतर आता है? हाँ, यह दो इंपर्टेट असपेक्ट है, एक तो यह कि मैं किसी इंडस्टी में काम करता हूँ, मेरे पास नॉलिज है, तो अब्यस्टी आपका फ्यूचर उस इंडस्टी से अलड़ी लिंट है, तो यह आपको डिसाइड करना है कि आपका इंडस्मेंट भी उससे लिक हो है, अगर कोई ऐसा इंडस्ट होता है, जहां पर आपका जॉब लॉस हो, आपको दुवारा से रिप्लाइमेंट होने में इतनी प्रब्लम हो सकती है, आप अपना बिसनस कर रहे हो, उसमें अंसर्टरिटी हो सकती है, इल्रेगलर्टी हो सकती है इंकम में, तो I think income levels अलग है, जिस तरीके से income आती है, वो अलग हो सकती है, हमारी goals अलग हो सकते है, एक ऐसा इंडस्टर हो सकता है, जिसके लिए शायद एक करोण भी कम पड़े, और एक ऐसा इंडस्टर भी हो सकता है, जिसको 10 लाग बहुत बढ़ा में रकम हो, तो I think it all depends, relative term में देखना है हमारी कितनी requirements है, हमारी कितनी income है, और हमारी लिए क्या suitable है, तो I think यह जो पूरी चीज है, चाहिए fund selection हो, चाहिए आपका adjustment process हो, कही ना कहीं सबसे उपर जो आपको रखना है, वो रखना suitable है, जी, तो अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग माध्यमों से आपके जो risk profile है, या आपकी जो situations हैं, उनके हिसाब से चीजे बदलती रहती हैं, इसलिए fund selection करना, या कौन सा fund आपके लिए सही है, या आपकी individual choice है, लेकिन अगर आप इसको नहीं समझ पा रहे हैं, तो किसी एक बढ़िया वित्य सलाकार की रहा है, इस पर जरूर ले, लेकिन हर चीज आपके mutual fund का selection बहुत ह करिया सर जी, क्या सवाल है निकुन जी आज आपका, मैंने मेरा portfolio आपके भेजा है, मेरे को वस इतना है, कि मेरा साराना 19,000 के investment है, अभी में हर सार 2,500 रुपिया इन्वेस हर सार बढ़ाता हूँ, तो मेरे को कुछ aggressive fund में आपके बनना है, कि gold SIP में आपके बनना है, वो निफाईयर से चालू है, चलिए तो मतरब करीब करीब आप बजार में रफली 14 साल दे चुके हैं, अगरी, ओके हाँ, यह सर, चलिए, बहुत बड़ी है, वही नाइस, क्या करना चाहिए हिमन सर, इनके निवेश, बहुत समय से यह निवेशित है मारकेट में, और step अप भी करते हैं, डिसिप्लिन के साथ 25 सो रुपे नोंने खुद कहा कि step अप कर लेते हैं, तो क्या गोल्ड के SIP में रहें, क्योंकि इनकी एज अभी उस तरह की नहीं है, कि यह डेट या गोल्ड की तरफ जादा फोकस करें, लेकिन हाँ, अभी यह क्या करना चाहिए, इनके NPSP है और बाकी funds पर आपको भेजे हुए हैं, क्या सला देंगे आप? कि यह कमी है जिसको इनको गुरा ध्यान क्योंके जरुटरे महने के जरुद ही, इनका पॉर्फोलियो है इसको जो क्लैरिटी नहीं है, परआपको दोटे णता है, और पर आपके में। मेरे पास समय कितना है, मेरा गोल कितना है, एक assume rate of return equity में है, गर long term में तो 12% मानके, कितना पैसा मुझे इंवर्स करने के जरूत है, ये step करेंगे तो मुझे लगता हूँ बैतर है, अब मैं इनके portfolio पर गराओ, तेरा fund है जहां पे वो SIP कर रहा है, मुझे लगता है बहुत कितना समय है, तो ये बहुत मुझे है, कहीं न कहीं को portfolio को consolidate करने के जरूत है, मेरे इसाब से 4 या 5 fund इनके लिए, बिल्कुल सही रहेंगे, अगर आप सही fund चुनें, आपने पहले बात की, सही fund चुनें, जो allocation आपको चाहिए, different asset classes में, different segment में, वो आपको बिलेगे, तो इनके existing funds हैं, तो वो इसमें continue कर सकते हैं, amount बदलने के जरूत है, वो है, quantitative fund और HDFC small cap, quantitative fund, जो flexi cap fund है, उसमें 4,000 invest कर सकते हैं, और HDFC small cap fund है, वो 3,000 invest कर सकते हैं, इसके अलावा मैं चाहिए, तीन fund अपने portfolio में रखे हैं, और मैं ये देख के मतारा हूं उनको, कि ताकि इनको जो allocation है different market segment में वो अच्छे से मिले, एक contact multi cap, एक HDFC large and mid cap, और एक में भी मोतिलाव उसमा large and mid cap, तीनों में 4-4 दापे इसमें कर सकते हैं, कुल मिलाके इस तरीके से आपकी investment होगी, और जो balance आपको चाहिए, वो मिलेगा, funds कम होंगे, monitoring करना असान हो, तो कुछ बदलाव आपको बताय असान मौझूद है, शैनली जी नमशकार, क्या सवाल आपका, नमशकार सिर्ट, नमशकार माम, तो मैंने आपका fund देखके यह शुरू किया है, तो शैनली जी आपने निवेश शुरू कब से किया है, यह 2022 से उससे पहले आप ना निवेश करते थे, उससे पहले तो यह एफ FD होगी, LIC होगी, जो टेडिशनल भी है, तो FD से mutual fund में आने के लिए ऐसा क्या हुआ कि आपको लगा कि इसमें आना चाहिए मुझे, मुझे यह आपके शुरू वगरा है, देखके मुझे यह लगा कि इसमें दो मर्लब कोई सांस रिटर्नी बन रहा है, और LIC और यह तो तो सेफ्टी वारा कंसर आपका दूर हो गया FD से और मुझे फंड वाला हाँ, मुझे फंड सेफ है, मार्केट भी सेफ है, उसमें भी मैं तोड़ा कर रही हूँ, ओके, चले, बढ़िया बढ़िया, बढ़िया, वेरी नाइस, आप निवेशित रहिए सालों साल तक, जितन चाहूंगा और आपसे भी पूलना चाहूंगा, कि क्योंकि ये 2022 से निवेशित है, और बजार तब से गुलजार है, अब तक उतना बुरा सेनारियो देखा नहीं है, किसी बड़े निवेशक या बड़े जटके बजार में, तो आप क्या कहोगे, क्या करना चाहिए इने शुरुआ किया, वो काफी कमेंडेबल है, मुझे लगता है कि ये बात सही है, जब से इन्वेस्मेंट करना शुरू किया है, मार्केट ने काफी अच्छा रिटन दिया है, तो शायद इन्होंने अभी वो पीरिट देखा ने, एकसेप बहुत रिसेंटली जब मार्केट में वोलेटिलिटी है, लेकिन देखें, क्या इनके फेवर में हैं यहां पर, इन्होंने कहा कि 15 से 17 साल कर समय, बहुत लंबा समय है इनके बास, वो में जाते हैं कि मार्केट समय समय पर वोलेटाइब होता है, लेकिन लॉंग रन में, एक्विटी से जो आपको रिटन मिलते हैं वोलेटिलिटी का, तो जो काफी रिस्क जो होता है वोलेटिलिटी का, उसका इंपक्ट नाइज़ आपको पैसा मैनेज कर रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई रिस्क है, दूसरी अच्छी बात क्या है, सबसे बड़ा डर क्या होता है, एक्विटी में इक्वि तो जो काफी रिस्क जो होता है वोलेटिलिटी का, उसका इंपक्ट हमारे पोर्फोलियो पे बहुत काम हो जाता है, कम ही नहीं होता है, इंपक्ट वो लॉंट टम में हमारे बेनिफिट के लिए काम करता है, तो मुझे नहीं लगता कि उनको एक बार नोंने मन बनाया, अग अगरी अपना प्रोसेस कंटीनू करते है, काफी अच्छा रिटन को रिटन मिल जाएगा, इनके पॉर्टफोलियों का मैं देखूं तो इनोंने करीब 5,500 दो इंडेक्स फंड में लगाया है, एक निफ्टी है और एक नेक्स 50 है, तो अबिसलि इनोंने जो पुरा युनिव पर इंवर्स किया है, ये भी प्राइमरिली एक लाज कैप फंड क्या सकते हैं और इसमें कुछ हिस्सा जो है, को यूस मार्केट में भी जाता है, तो आधिक फंड अच्छे हैं, अब दो फंड जो हैंके, एक इनके पास एक्सेस का मिट कैप फंड है, और एक स्मॉल कैप फ बेभी अबंदन स्मॉल कैप देखें, या निपोन इंडिया स्मॉल कैप देखें, तो वो बहतर आप्शन है, जो एसिस्टिंग फंड है, कुछ बदला और जैसा मैंने का, इंपोर्टेंट ये है, स्ट्राटीजी को कंटिल्यू करिए, जब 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 पॉसिबल वो अपनी अपनी इंवस्मेंट अमाउन को बढ़ाईए, ताकि आप कहीं बड़ा कॉर्पोस बना करें, तो हेमाद सार इनों ने क्योंकि शालनी जी ने अपने बेटे का पोर्फोलियो भी बेजा है, उनकी उम्र 19 साल है और उनका करीब 7000 रुपे के आस पास के SIP उनके लिए भी करत जो है, उसके सामने अगर आप निपोन इंडिया ग्रूफ़ फंड देखें तो बेटर है, और मेरे एक एसे का जो लाज क्या फंड है, वहां पर एक फ्लेक्सि क्या फंड रखें जैसे निपोन इंडिया फ्लेक्सि क्या प्रकें, या कॉन्ट एक्टिव फंड की अपने वा बदलाव वैसे दो आप 80-90% सही है लेकिन थोड़े बहुत बदलाव की जो बाचीत आपको हेमन सर ने बता है आप उसको फॉलो कर सकते हैं और अदर्वाइस इस चीज़ के लिए हमेशा ध्यान रखिया है कि बाजार में उतार चड़ाव दोनों रहते हैं और S.I.P. आपको इसी में हल्प करता है तो इसी लिए अभी थोड़ी गिरावट अगर आती है कोई सिनारियो बनता है तो आपके लिए बढ़िया मौके वहाँ पर भी खुल जाएंगे एक ब्रेक का वक्त हो गया है ब्रेक के बार लोटेंगे हैं हेमन सर बने रहेंगे उनसे हम आगे बाची सर से साती साथ हम आपके सवालों के जवाब भी ले रहे हैं और आज का टॉपिक था कि आपका फंड कितना सही है या कितना नहीं है इस पर विए बाचीत की लेकिन अगले दर्शेक मारे साथ अब दिल्ली से हैं मनोज कुमार अगरवाल साथ मौजूद है मनोज जी नमशका साथ साल में या दस साल तक भी ले सकते हैं बिकोज माई वाइस वरकिंग तो आफर टैनियर हाव मच आइकन इंक्री हाव मच आइकन गैट फोर विए फोर माई रिटार्मेंट को उपस और दूसरी चीज क्या मनोज सर आप दस साल बाद इसको एक पैंशन की तौर पर देख करना चारा हूं जिसते कि मैं अपने 40-50,000 आज की डेट में मेरा expenditure है तो वह inflation के बाद उस टाइम पर जो भी होगा 50,000 से इट विपकम 75,000 इस ताइम तो उतना मैं निकाल ले कि सोच रहा हूं तो हेमन सर साथ से आठ साल का कॉर्पस ये कितना बना पाएंगे साथ से दस साल में 50,000 के आसपास की एक मुश्ट रखम है इनके पास क्या करना चाहिए इनको क्या इनके लिए best solution है अगर अगर आपको समय दें तो उतना कॉर्पस बन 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 बाएगा वाँपे दूसरी बात किस तरह के फंड हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इनके पास तो बैचांगा के एक मिक्स हो जैसे एक aggressive hybrid fund, एक balanced advantage fund और तीन equity fund फंड मैं इनको recommend कर देता हूं ये decide कर सकते हैं कि उनको ये फंड चाहिए ये कुछ और फंड दिख सकते हैं वो को फंड दिये हैं ताकि उनका जो allocation in different market segment में और equity और debt के बीच में वो सेखी हो फिर इन्होंने कहा कि जैसे हमने कहा कि गेड़ करोड का कॉपस को बनाने की उभीद कर सकते हैं इन्होंने कहा कि अगर 75,000 पर मंत लगेगा मालीजे तो करीब 9,000,000 रुपे की जरूर पड़ेगी इनको हर साथ 10 साल के बाद तो systematic withdrawal plan एक बहुत ही efficient तरीका है उसको इनको इस्तवाल करना चाहिए इनका 10,000,000 रुपे हमने जो डाला है balance advantage में वहां से शिरुवात कीजिए अपने SWP की तो जो करीब-करीब 6% होगे इनके काउपर्स का उस समय पे जो बिल्कुल सही है मेरे इसाब से उसमें क्या है कि आपको 6% निकाल मिलेगे, आपके कर्चे पूई होगे और साथ में थोड़ी बहुत ग्रोफ भी आपको मिलती देगी ताकि आप inflation को टैकल कर से बाकी जो funds है equity के आगे जाके दीरे दीरे इसको डी बैलंसिक करके आप hybrid category में लेके जाए क्योंकि उस समय पर आपकी requirement जो है more of consistency और income की होगी, आपको return भी अच्छा मिलेगा और आपको जो volatility वहुत थोड़ी का होगी तो शुरुआ केंजिए इस mix से अगे जाके जाके जैसा मैंने का, SWP पहले कीजिए balance advantage fund से, फिर aggressive hybrid fund से और उसके बाद जो equity fund आपको convert कीजिए और वहां से बगने SWP तो मुझे लगता अच्छी strategy है, अगर ये discipline तरीके से बने रहे, एक ही और चीज़ कहना चाबगा है, अपर lump sum है, एक साथ मत लगाईए, market में volatility है, मेरा ही मनना है कि आप 30% lump sum लगा सकते हैं, और बाकी जो है, अगले 3-6 मेने में systematic transfer plan से invest कीजिए, अगर कहीं मौका मिलता है, आपको बड़ी fall आती है, तो आप एक साथ ही उसको switch कर सकते हैं, अगर market उपर भी जाए, तो भी आपके पास uncertainty होगी, कि अब ये समय है कि हम और अपनी allocation को बढ़ा सकें, तो ये strategy wise मुझे रगता है, mix लिजिए, learn some more systematic transfer हैं, तो आपको रायर एनिती बताई गए है, मनोज जी आप उसके हिसाब से अपना portfolio डिजाइन कर सकते हैं, और उमीद करते हैं, जो आप goal साथ के चल रहे हैं, पूरा होता हो, दिखाए पड़ेगा, हमन सर बहुत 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 शुक्रिया, हमाई साथ मौजूद रहने के लिए, और जाने से पहले हमन सर के तरफ से, और देख सकते हैं, फिलाल अब यूर्मनी को इस अमेटेंगे, एक ब्रेक का वक्त है, और ब्रेक के उस पार भी खबरों का सिलसला बना रहेगा.